गुजरात विधानसभा के Speaker अपने एक बयान को लेकर विवादों में घिर गए हैं। राजेंद्र त्रिवेदी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और संविधान निर्माता डॉक्टर बी आर अंबेडकर ब्राह्मण और कृष्ण भगवान OBC बता डाला। यही नहीं, Speaker के अनुसार भगवान राम क्षत्रिय थे, लेकिन ऋषि और मुनि ने उन्हें भगवान बना दिया। उन्होंने कहा कि कृष्ण को भगवान बनाने के पीछे भी सांदीपनी ऋषि का हाथ था। गांधीनगर में आयोजित मेगा ब्राह्मण बिजनेस समिट में जनसभा को संबोधित करते हुए त्रिवेदी ने कहा कि ब्राह्मण कभी भी सत्ता के भूखे नहीं रहे। ब्राह्मणों ने राजाओं के लिए सफलता का मार्ग प्रशस्त किया है। उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य, श्री राम और श्री कृष्ण का उदाहरण देते हुए कहा कि मैं हमेशा कहता हूं कि ब्राह्मणों ने ही भगवान बनाए। भगवान राम एक क्षत्रिय थे, लेकिन ऋषि मुनियों ने उन्हें भगवान बनाया। गोकुल के चरवाहे OBC थे, जिन्हें संदीपनी ऋषि ने भगवान बनाया। भगवान व्यास एक मत्स्य कया के बेटे थे और उन्हें भी ब्राह्मणों ने भगवान बनाया। अपने संबोधन में Speaker ने कहा कि हर पढ़ा लिखा इंसान ब्राह्मण होता है। मुझे ये कहने में कोई झिझक नहीं है कि अंबेडकर भी एक ब्राह्मण थे। मैं गर्व के साथ कह सकता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी ब्राह्मण हैं। उन्होंने बताया कि ब्राह्मण समुदाय ने देश को पांच राष्ट्रपति, सात प्रधानमंत्री, पचास मुख्यमंत्री, पचास से ज्यादा राज्यपाल, सत्ताईस भारत रत्न विजेता और सात नोबेल पुरस्कार विजेता दिए हैं। त्रिवेदी ने महान राजनीतिज्ञ चाणक्य का उदाहरण देते हुए कहा है कि चाणक्य अगर चाहते तो खुद राजगद्दी पर बैठते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और चंद्रगुप्त मौर्य को राजा बनाया, क्योंकि ब्राह्मण कभी सत्ता के पीछे नहीं भागते, वे दूसरों के लिए सत्ता का मार्ग प्रशस्त करते हैं। PM modi भी ऐसे ही ब्राह्मण हैं। 2017 में भाजपा की टिकट पर वडोदरा की रावपुरा सीट से चुनाव जीतने वाले विधानसभा Speaker ने ये बातें मुख्यमंत्री विजय रूपानी और उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल की मौजूदगी में।